डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? हम लोग आज responses to abiotic factors cover करेंगे। आप याद करिए ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशंस चैप्टर हम लोग कवर कर रहे हैं एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर थर्टीन ट्वेल्थ का। आ, ऐसे समझना कि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो चेंजिंग इन्वायरमेंट है। मतलब क्या है कि हमारे इन्वायरमेंट में हमेशा बदलाव होते रहता है। कभी टेम्परेचर हाई होता है, कभी टेम्परेचर लो होता है, नहीं ऐसे ही क्या है, कभी रेनफॉल ज्यादा, कभी रेनफॉल कम, मतलब कभी कभी वर्षा ज्यादा, कभी वर्षा कम होती है। तो हमारा जो वातावरण है हमेशा बदलता रहता है। अब उस बदलते हुए वातावरण में, चेंजिंग एटमॉस्फेयर में ऑर्गेनिजम्स जो हैं, जो जीव हैं, वो खुद को जीवित रखने के लिए क्या करते हैं, अपने अंदर कुछ चेंज करते हैं, कुछ बदलाव लाते हैं, जिसको हम लोग रिस्पॉन्स कहते हैं, ठीक है ना। तो ये abiotic factors जो हैं, जितने भी abiotic factors हैं, मेनली टेम्परेचर, नहीं, उन पर और उनमें सरवाइव करने के लिए ऑर्गेनिजम्स अपने अंदर चेंज दिखाते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं, किस-किस तरह के होते हैं, वही हम लोग को इस टॉपिक में कवर करना है। यहां पर एक वर्ड आपको याद रखना है, होमियोस्टेसिस। वर्ड क्या है? होमियोस्टेसिस। तो ऐसे समझना कि हम लोग बोले हैं कि जो इन्वायरमेंट है वो तो चेंज होते रहता है, नहीं, उसमें उसमें बदलाव होते रहता है, लेकिन जो ऑर्गेनिज्म है, जो जीव है, वो अपने अंदर का जो इन्वायरमेंट है, जो उनके अंदर का वातावरण है या इन्वायरमेंट है, उसको फिक्स रखने का, उसको कांस्टेंट रखने का कोशिश करते हैं, ठीक है। ऑर्गेनिजम्स का उनके इंटरनल इन्वायरमेंट को फिक्स या कांस्टेंट या स्थिर रखने का जो प्रोसेस है या प्रक्रिया है, उसको होमियोस्टेसिस कहा जाता है। जरा डेफिनेशन देखा जाए इसका। The process by which an organism maintains a constant internal environment in respect to changing external environment is called homeostasis. नहीं, एक ऐसा प्रोसेस में जीव अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को, अपने अंदर के वातावरण को, आंतरिक वातावरण को, बाह्य वातावरण जो बदलता हुआ बाह्य वातावरण है उसकी रिस्पेक्ट में, उसके तुलना में कांस्टेंट बनाए रखने का प्रयास करते हैं, उसको होमियोस्टेसिस कहा जाता है, ठीक है ये। अब चलिए, अब कहता है कि आपने आपको बताया कि ये जो वातावरण परिवर्तन होता रहता है, वातावरण में जो चेंज होता है, तो उसमें कई बार जो वातावरण या इन्वायरमेंट है वो जीवों के लिए, ऑर्गेनिजम्स के लिए फेवरेबल हो जाता है, अनुकूल हो जाता है, और कई बार अनफेवरेबल हो जाता है, मतलब प्रतिकूल हो जाता है। तो अनफेवरेबल वातावरण में, जिसको हम लोग स्ट्रेसफुल कंडीशन कह रहे हैं, नहीं, अनफेवरेबल वातावरण उस प्रतिकूल प्रतिकूल वातावरण में ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, खुद को जीवित रखने के लिए कुछ एडेप्टेशन दिखाते हैं, कुछ जिसको हम लोग एक एक करके देखेंगे कि वो कौन कौन से हैं। एक है रेगुलेट, पहला हम लोग वर्ड यूज कर रहे हैं रेगुलेट, नहीं तो रेगुलेट क्या है जरा समझते हैं आप लोग। सभी बर्ड्स, जितने भी पक्षी हैं, जितने भी बर्ड्स हैं, सभी बर्ड्स और मैमल्स, जिसमें मनुष्य भी शामिल है, हम लोग भी शामिल हैं, नहीं सभी मैमल्स, ये सब अगर देखेंगे आप तो अपने बॉडी टेम्परेचर को एक पॉइंट पर, एक बिंदु पर फिक्स रखते हैं। जैसे ह्यूमन बींग्स जो है, मनुष्य जो है, उसके बॉडी का टेम्परेचर लगभग 37 डिग्री सेल्सियस फिक्स रहता है, नहीं, और साथ साथ जो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है बॉडी के अंदर, जो साल्ट का कंसंट्रेशन है, वो भी लगभग लगभग क्या रहता है, फिक्स रहता है, ठीक है। जबकि अभी बोले हैं कि इन्वायरमेंट जो है, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट जो बाह्य वातावरण है, वो तो बदलता रहता है, नहीं तो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के कंपैरिजन में जब ऑर्गेनिज्म, जिसमें बर्ड्स और मैमल्स हैं, आपको एग्जांपल याद रखना है, अपने बॉडी टेम्परेचर और ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को फिक्स रखते हैं, कांस्टेंट रखते हैं, तब इस प्रोसेस को हम लोग रेगुलेट करना कहते हैं और इन सारे ऑर्गेनिजम्स को रेगुलेटर्स कहते हैं। जो ऑर्गेनिज्म बॉडी टेम्परेचर को, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को जो, जो रेगुलेट करते हैं, उनको क्या कहा जाता है, रेगुलेटर कहा जाता है। आपको बताया कि एग्जांपल आपको याद रखना है, सभी बर्ड्स और मैमल्स। हम सवाल ये है कि ये जो बर्ड्स हैं या मैमल्स हैं, खास करके मैमल्स की बात करूं तो कैसे अपने टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए वर्ड हम लोग यूज किए हैं थर्मो रेगुलेशन। थर्मो भी हम लोग टेम्परेचर के लिए वर्ड यूज करते हैं। तो थर्मो रेगुलेशन मैमल्स में कैसे होता है, नहीं हमारे में कैसे होता है, तो देखेंगे कि टेम्परेचर में बदलाव कैसे होता है। अभी जैसे गर्मी का टाइम है, नहीं अभी आप फील कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, अभी गर्मी का टाइम है, तो गर्मी के टाइम में रोज रिपोर्ट देखते होंगे आप, मौसम का रिपोर्ट, वेदर रिपोर्ट देखते होंगे कि हमारा टेम्परेचर 40 डिग्री के आसपास चल रहा है, नहीं कभी 42, 43 या फिर इसी के आसपास 38, 37, नहीं। तो इसका मतलब है कि ये जो टेम्परेचर है हमारे बॉडी टेम्परेचर से क्या है, हाई है, ज्यादा है। अब जरा सोच के देखो तो हम लोग तो ये जानते हैं कि भाई जब भी बाहर में टेम्परेचर हाई रहेगा तो क्या हो जाएगा, टेम्परेचर जो है हाई से लो की तरफ आएगा तो हमारे बॉडी को गर्म हो जाना चाहिए, हमारे बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ जाना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। हमारे बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस फिक्स रहता है। ऐसा कैसे होता है, कैसे बॉडी अपने टेम्परेचर को इस 37 डिग्री सेल्सियस पर बना के रखता है? तो गर्मियों में क्या होता है, आप महसूस करिएगा, पसीना लगातार होते रहता है, स्वेटिंग होता है, नहीं इस स्वेटिंग के चलते क्या होता है कि जो एक्स्ट्रा टेम्परेचर है बॉडी सरफेस का, वो पसीना के साथ क्या हो जाता है, रिलीज हो जाता है, निकल जाता है और हमारे बॉडी का टेम्परेचर 37 मेंटेन रह जाता है। नहीं, जाड़े में क्या होता है? जाड़े के दिनों में देखोगे कि टेम्परेचर जो है वह तो 10 डिग्री सेल्सियस, अपने यहाँ 12 डिग्री सेल्सियस इसके आसपास आ जाता है, और कहाँ बॉडी टेम्परेचर 37। तब क्या होना चाहिए जाड़े में? हमारे बॉडी से हीट जो है वो कहाँ चले जाना चाहिए? एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में, बाहरी वातावरण में। तब तो हमारा बॉडी ठंडा हो जाना चाहिए, नहीं? लेकिन ऐसा होता नहीं है। जाड़े में भी बॉडी टेम्परेचर फिक्स रहता है। तो वहां क्या होता है, हम लोग ढेर सारा ऊनी कपड़ा पहन लेते हैं, आज जो मैमल्स नहीं पहनते हैं, नहीं तो वहां पे क्या होता है, या हमारे में भी होता है, शिवरिंग होता है। याद करो, कंपकंपी होती है, हम लोग को ठंड लगती है तो हमारा बॉडी कंपकपाने लगता है, हम लोग बोलते हैं कि ठंड लग रही है। वो शिवरिंग या कंपकंपी जो होती है वास्तविकता में वो हमारे बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए होती है, 37 डिग्री सेल्सियस बना के रखने के लिए होती है। शिवरिंग से अतिरिक्त ऊर्जा, एक्स्ट्रा एनर्जी हमारे बॉडी में जनरेट होती है, पैदा होती है, और हमारा बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रह जाता है। ठीक है, एक तो हुआ रेगुलेट, सेकंड है कन्फर्म। आपको ध्यान रखना है कि ये जो बर्ड्स और मैमल्स हैं इनको छोड़ के बाकी जितने भी एनिमल्स हैं वो बहुत हैं, वो 99% के आसपास हैं टोटल एनिमल का, नहीं तो 99% एनिमल्स और सभी प्लांट्स ये अपने बॉडी टेम्परेचर को एक फिक्स पॉइंट पर, एक निश्चित बिंदु पर स्टेबल नहीं रख पाते हैं, स्थिर नहीं रख पाते हैं। तो क्या होता है इनमें, जैसे जैसे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बढ़ता है इनके बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ता है, और जैसे जैसे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर नीचे आता है इनका बॉडी टेम्परेचर भी नीचे आता है। इसका मतलब है कि यह अपने बॉडी टेम्परेचर को नहीं और ऑस्मोटिक बैलेंस को क्या करते रहते हैं, इन्वायरमेंट के साथ ही चेंज करते रहते हैं, बदलते रहते हैं। ऐसे सभी ऑर्गेनिज्म्स को हम लोग कन्फॉर्मर्स बोलते हैं। क्या कहते हैं इनको? कन्फॉर्मर्स बोलते हैं। तो ये दूसरा तरीका है, नहीं abiotic factors के अगेंस्ट रिस्पॉन्स दिखाने का ये दूसरा तरीका है कन्फर्म। थर्ड है माइग्रेट। माइग्रेट का मतलब होता है एक जगह से दूसरे जगह चले जाना, एक जगह से दूसरी जगह मूव कर जाना। नहीं, मेनी एनिमल्स मूव अवे, बहुत सारे एनिमल मूव अवे हो जाते हैं, मतलब दूर चले जाते हैं टेम्पोररीली, कुछ समय के लिए, नहीं टेम्पोररीली। कहता है क्यों जाते हैं एनिमल्स एक जगह से दूसरी जगह कुछ समय के लिए? जब तब जाते हैं जब उनके यहां अनफेवरेबल कंडीशन बनता है, नहीं जहां पे वो निवास करते हैं उनके हैबिटेट में, उनके निवास स्थान में जब अनफेवरेबल कंडीशन बनता है, नहीं उस कंडीशन में वो कुछ समय के लिए अपने निवास को छोड़ करके, अपने हैबिटेट को छोड़ करके कहीं दूसरे जगह जहां फेवरेबल कंडीशन है वहां चले जाते हैं। और फिर जैसे ही उनके हैबिटेट में, उनके निवास में कंडीशन फेवरेबल होता है, वो रिटर्न भी हो जाते हैं। इस घटना को हम लोग माइग्रेट करना कहते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे ऐसे बर्ड्स हैं जो माइग्रेशन दिखाते हैं, जो माइग्रेट करते रहते हैं। क्लियर हुआ ये? चलिए लास्ट है सस्पेंड। सस्पेंड का मतलब होता है निलंबित कर देना, किसी चीज को धीमा कर देना, रोक देना। अब ये सस्पेंड करना यहाँ क्या है? आप देखे होंगे कि जो सीड होते हैं प्लांट के, जो बीज होते हैं, वो हर मौसम में, वो हर, वो हर सीजन में जर्मिनेट नहीं होते हैं, हर सीजन में उनका अंकुरण नहीं होता है। नहीं तो जरा सोच के देखो क्यों नहीं होता है। तो कहीं ना कहीं वो जो सीड हैं उनका, उनका एक कंडीशन आता है, इसको हम लोग डोरमेंसी बोलते हैं, सीड डोरमेंसी, नहीं, और उस कंडीशन में सीड का अंकुरण नहीं होता है। ठीक है, ये तरीका है खुद को बचाने का, खुद को सर्वाइव कराने का। तो कई सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो अलग-अलग मैकेनिज्म से, अलग-अलग तरीके से अपने, अप, अपना सर्वाइवल, अ, ऐसे बोलो कि बना के रखते हैं। नहीं, कैसे बनाते हैं? तो अपने बॉडी एक्टिविटी को, अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को वो क्या करते हैं, अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन में स्लो कर देते हैं, धीमा कर देते हैं। इसमें सीड डोरमेंसी हो गया, बैक्टीरिया हैं, फंजाई हैं, छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म हैं ये, कुछ लोअर प्लांट्स हैं जैसे अलगी वगैरह, वो क्या करते हैं, अनफेवरेबल कंडीशन में एस्पोर का निर्माण करते हैं, एस्पोर फॉर्मेशन, एस्पोर बनाते हैं। नहीं, ये स्पोर क्या होते हैं? जैसे मान लो कि बैक्टीरिया है, एक सिंगल सेल का बना हुआ है, एक सेल का बना हुआ है। अब जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन होगा उनके लिए, उनके लिए प्रतिकूल कंडीशन दशा होगी, वो क्या करते हैं कि अपने चारों तरफ अपने प्रोटोप्लाज्म को श्रिंक करते हैं, मतलब सिकोड़ लेते हैं, और इनके चारों तरफ एक मोटा मोटा वाल या दीवार बन जाता है। नहीं, अब इसको हम लोग एस्पोर बोलना शुरू कर देते हैं। जैसे ही फेवरेबल कंडीशन आता है, ये स्पोर वाटर को, जल को एब्जॉर्ब करता है, अवशोषित करता है और फिर से अंकुरित हो जाता है, जर्मिनेट हो जाता है। नहीं, तो ये स्पोर फॉर्मेशन हुआ बैक्टीरिया में, फंजाई में और अलगी वगैरह में। सीड डोरमेंसी किसमें? तो हायर प्लांट्स में, उच्च वर्गीय पौधों में, हायर प्लांट्स में। एक प्रोसेस है हाइबरनेशन। नहीं, इसको आपको समझना है, ये हाइबरनेशन क्या होता है? तो आप बताएँगे कि कुछ जीव, कुछ ऑर्गेनिज्म या एनिमल ऐसे होते हैं जो विंटर रिलेटेड प्रॉब्लम्स, ठंडी में जो समस्याएँ होती हैं उनसे बचने के लिए विंटर स्लीप में चले जाते हैं। विंटर स्लीप आप वर्ड याद रखेंगे, विंटर स्लीप में चले जाते हैं, जिसको हम लोग हाइबरनेशन बोलने लगते हैं। जाड़े के दिनों में आपको सांप कम दिखेंगे, नहीं, स्नेक्स आपको कम दिखेंगे। कहां गए वो? वो अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्लो करके कहीं पे छुपे हुए रहते हैं, उनके लिए अनफेवरेबल कंडीशन होता है कोल्ड, तो क्या हो, कहां गए हैं वो? हाइबरनेशन में गए हैं, विंटर स्लीप, स्लीप में गए हैं। नहीं, ऐसे ही जो है और भी कई सारे ऑर्गेनिजम्स हैं, जैसे बैट, चमगादड़ का नाम आप सुने होंगे, बैट, ये भी क्या है, विंटर में बहुत कम दिखाई देते हैं, ये भी हाइबरनेशन में चले जाते हैं, विंटर स्लीप में चले जाते हैं। इसका ठीक उल्टा एक प्रोसेस है जिसको हम लोग एस्टिवेशन कहते हैं। हाइबरनेशन का उल्टा प्रोसेस क्या हो जाएगा? एस्टिवेशन। अब ये एस्टिवेशन क्या है जरा समझ के देखो, ये एस्टिवेशन क्या है? तो समर रिलेटेड प्रॉब्लम, गर्मी से जो जुड़ा हुआ जो प्रॉब्लम है, समर से जो जुड़ा हुआ प्रॉब्लम है, समर रिलेटेड प्रॉब्लम से बचने के लिए जब ऑर्गेनिज्म स्लीप में चले जाते हैं, अपने अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को जब मेटाबॉलिक प्रोसेस को जब स्लो कर देते हैं तो इस घटना को हम लोग एस्टिवेशन कहते हैं। नहीं, अब गर्मी के दिन में कौन कौन से ऑर्गेनिज्म है? सबसे पहले तो गर्मी जब आएगी, जैसे अभी गर्मी आई है तो अभी आपको स्नेल्स घोंघे दिखाई नहीं देंगे। नहीं तो ये कहां चले गए हैं? समर स्लीप में चले गए। जब फिर जब रेन रेनी सीजन स्टार्ट होगा, फिर ये बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, और लास्ट एग्जाम्पल आप याद रखिएगा डायपॉज। ये सब कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, नहीं डायपॉज। तो डायपॉज क्या है? तो जो जू प्लैंक्टन्स होते हैं, इसको भी याद रखना, आगे भी बताऊंगा। जू प्लैंक्टन्स, छोटे छोटे जू प्लैंक्टन्स, छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स जो कहां मिलते हैं? जो वाटर में मिलते हैं, पॉन्ड में मिलते हैं, नहीं, उनको हम लोग जू प्लैंक्टन्स बोलते हैं। फोटोसिंथेसिस नहीं करते हैं, जो फोटोसिंथेसिस करते हैं उनको हम लोग फाइटोप्लैंक्टन बोलते हैं, और जो नहीं करते हैं उनको हम लोग जू प्लैंक्टन बोलते हैं। तो ये जो जू प्लैंक्टन्स हैं ये भी क्या है? तो आप बताएंगे कि अनफेवरेबल कंडीशन में हम अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को स्लो करके खुद को बचाते हैं, अपना सर्वाइवल दिखाते हैं, जिसको हम लोग डायपॉज कहते हैं। ठीक है, तो ये रिस्पॉन्सेस जो आप पढ़ रहे थे abiotic factors के अगेंस्ट में, वो फोर है मेनली। कौन कौन सा? रेगुलेट, जिसमें ऑर्गेनिज्म अपने बॉडी टेम्परेचर को फिक्स रखते हैं, ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन को फिक्स रखते हैं। दूसरा है कंफर्म, जिसमें इन्वायरमेंट के चेंज के, वातावरण के बदलाव के हिसाब से जीव अपने बॉडी टेम्परेचर को, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को या बैलेंस को बदलते रहते हैं। तीसरा है माइग्रेट, जिसमें ऑर्गेनिज्म टेम्पोररी मतलब कम समय के लिए नहीं क्या करते हैं, अपने नेटिव प्लेस से मतलब अपने जन्म स्थान से अनफेवरेबल दशाओं में आ, निकल करके किसी दूसरे फेवरेबल एरिया में पहुंच जाते हैं, नहीं, और फिर जैसे ही उनके हैबिटेट में फेवरेबल कंडीशन आता है, नहीं, अनुकूल दशाएं आती हैं, वो लौट जाते हैं। ये माइग्रेट हुआ। और लास्ट है सस्पेंड, जिसमें जीव क्या करते हैं, अनफेवरेबल इन्वायरमेंटल कंडीशन में मतलब प्रतिकूल वातावरणीय दशाओं में अपने मेटाबॉलिक प्रोसेस को, शारीरिक क्रियाओं को, जैविक क्रियाओं को स्लो करके खुद को बचाते हैं। जिसका एग्जांपल हम देखें, स्पोर फॉर्मेशन या स्पोर निर्माण, सीड डोरमेंसी मतलब बीज का सुषुप्तावस्था में रहना, हाइबरनेशन मतलब विंटर स्लीप, एस्टिवेशन मतलब समर स्लीप, नहीं, और डायपॉज जिसमें कि जू प्लैंक्टन्स अपने मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्लो करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग एडेप्टेशन या अनुकूलन को कवर किया जाएगा। Thank you.